गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, केम छो, सलाम। उम्मीद है आप सब लोग बेहतर होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे। हम में से कई सारे लोगों को ऐसा लगता है कि मेडिकल एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए हम, अ, मेहनत करते हैं तो सेलेक्ट होते हैं, कई बार बहुत मेहनत करते हैं तो भी सेलेक्ट नहीं हो पाते हैं। कई बार हम जो है थोड़ा सा जो है सही दिशा में एफर्ट करते हैं तो इतना नंबर आ जाता है कि मेडिकल कॉलेज मिल जाता है। अब जब, जब ये, ए, नीट 2021 का एग्जाम हुआ था तो कट ऑफ को लेके मैंने कुछ वीडियोस रिलीज किए थे। मैंने, मैंने कहा था उस समय कि इतना कट ऑफ जाएगा, इस बार पेपर ऐसा रहा तो इतने नंबर पर सिलेक्शन हो सकता है। तब कई बच्चों ने बोला कि सर नहीं नहीं पॉसिबल नहीं है सर, ऐसा नहीं है। लेकिन यदि आप रियल में देखें तो अभी जो काउंसलिंग चल रही है उसमें बच्चों को कॉलेजेस मिल रहे हैं। Biomentors से पढ़कर सेलेक्ट होने वाले बच्चों की संख्या जिनको एमबीबीएस का मेडिकल कॉलेज मिला है, गवर्नमेंट कॉलेज मिला है, वो 5000 से ऊपर हो चुकी है। कल मेरी टीम ने मुझे बताया सर कि 5100 से ऊपर बच्चे जो है ऐसे हैं जो Biomentors से पढ़े हैं, जिन्होंने मेल किया है, जिन्होंने हमको इन्फॉर्म किया है और they got MBBS seat. And Madhya Pradesh के अंदर देखिए, महाराष्ट्र के अंदर देखिए, आपको सीटें मिल रही हैं गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की। अब बच्चे बोल रहे हैं नया वाला कॉलेज नहीं लेंगे या ये कॉलेज नहीं लेंगे, तो वो अलग मुद्दा है, पर ले लिया कॉलेज, क्योंकि कॉलेज छोड़ना समझदारी नहीं है। तो <clears throat> कहने का मतलब ये है कि यदि आप सही दिशा में एफर्ट करते रहेंगे, मेहनत करते रहेंगे आप, तो सीट जरूर मिलेगी आपको, ठीक है। और कंपटीशन तो रहेगा, इसमें कोई दो राय नहीं कि टॉप के मेडिकल कॉलेज जो, जो हाई रैंकर कॉलेजेस हैं, या ऐसा बोले हम कि जो पुराने इस्टेब्लिश कॉलेज है वो आज भी जो है वो अधिक एफर्ट के बाद ही मिलेंगे। लेकिन कोई भी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जो आज भी यदि खुलता है, इस साल भी खुलता है, तो अगले 5 सालों में वो अपने आप को पूरा सेट, सेटल कर लेता है वो, और सारी सुविधाएँ उसमें आ चुकी होती। क्योंकि हमारे यहाँ पॉपुलेशन इतनी अधिक है कि कोई भी मेडिकल कॉलेज खुलेगा, गवर्नमेंट सेटअप का खुलेगा, जहां पर मोटी मोटी फीस नहीं ली जाएगी, तो वहां पर पेशेंट जरूर आएगा। इवन प्राइवेट मेडिकल कॉलेज भी जो है वो उनके अस्पताल को भी उन्हें चैरिटी में चलाना पड़ता है, तो वहां भी भीड़ होती है। तो ऐसा नहीं है कि प्राइवेट मेडिकल कॉलेज जो है या गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जो है वो, आ, इंजीनियरिंग कॉलेज के समान उनका हाल होगा। हाँ, ये बात अलग है कि गवर्नमेंट यदि जो डिमांड और सप्लाई का रूल होता है, सप्लाई डिमांड से अधिक करेगी तो समस्या हो सकती है, पर फिलहाल ऐसा सीन नहीं है, क्योंकि ऐसा व-, वर्तमान में जो पॉपुलेशन है उसको सर्व करने के लिए कई सारे जिलों में मेडिकल कॉलेजेस खोले जा रहे हैं। क्योंकि हेल्थ केयर का जो क्राइसिस कोविड के टाइम में इंडिया में समझ में आया, उससे ये गवर्नमेंट को अंदाजा हो गया है कि यहां पर एक बड़ा स्कोप है। और ब-, मजे की बात यह है कि गवर्नमेंट जिन मेडिकल कॉलेज को भी खोल रही है उनके लिए कुछ पॉलिसीज ऐसी भी बन रही हैं कि बाहर के स्टूडेंट इंडिया पढ़ने आए। जैसे कि लोग यूक्रेन जाया करते थे पढ़ने के लिए, रशिया, यूक्रेन, चाइना, और हाल ही में जो है वो भी अपना जो है मलेशिया के अंदर भी कुछ मेडिकल कॉलेज शुरू हुए, तो ऐसी कुछ कंट्री में लोग जाया करते थे। तो गवर्नमेंट का बोलना है कि भाई बच्चे जब बाहर पढ़ने जा रहे हैं तो क्यों ना हम इतने मेडिकल कॉलेज खोल लें प्राइवेट वाले भी, जहां पर कि बच्चे इंडिया के इंडिया में रुक जाए। अब क्वेश्चन इज दैट कि क्वालिटी शुड बी मेंटेन, मतलब कोई भी चीज़ की संख्या बढ़ा देने पर जो है वो ऐसा नहीं होता है कि, कि वो क्वालिटी सेम मेंटेन रहती है। Biomentors ने ये जो हमने महसूस किया है कि यदि हम बहुत सारे बहुत सारे तमाम तरह के बैचेस को चलाएंगे, 50 तरह के फैकल्टी अंदर रखेंगे, तो शायद से क्वालिटी मॉनिटर करने में हमको दिक्कत होगा। इसीलिए हमने limited number of intake, limited number of batch पर फोकस करते हैं ताकि क्वालिटी हमारा जो है वो मेंटेन रहे। और क्वालिटी ही at the end of the day जो मैटर करता है वो सिर्फ क्वालिटी मैटर करता है, गुणवत्ता मैटर करता है। तो मैं वही बोलूंगा, जो बच्चे मेडिकल एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं उनको बोलूंगा कि बेटा बस शिद्दत से एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए, गोल्डन टाइम है सेलेक्ट होने के लिए, गोल्डन टाइम है, आप अच्छा करेंगे आप जरूर सेलेक्ट होंगे। अब अब आज अचानक से मैं सिर्फ मेडिकल के बारे में बात क्यों कर रहा हूं, क्योंकि मैं आपको बतलाना चाहता हूं कि आप जब मेडिकल कॉलेज में पहुंचते हैं, आप मेडिकल के लिए सिलेक्ट होते हैं, तो यकीन मानिए कि ये सिर्फ आपका मेहनत का चयन नहीं है, ये ईश्वर ने भी आपको एक मौका दिया है कुछ कर गुजरने का। अभी कल मैं परसों मेरे एक मित्र हैं जो साउथ में एक मेडिकल कॉलेज है, उसमें वो जो है वहाँ पर इमरजेंसी मेडिसिन डिपार्टमेंट के हेड हैं। दक्षिण भारत में साउथ में मेडिकल हेल्थ केयर फैसिलिटी काफ़ी इंप्रूव है हमारे नॉर्थ की तुलना में और सेंट्रल इंडिया की तुलना में। तो वहाँ पर वो इमरजेंसी मेडिसिन वहाँ पर डिपार्टमेंट बाकायदा बना हुआ है, उसके वो वहाँ पर एचओडी हैं। तो वो मेरे को किसी जब हम लोग सीएमसी वेल्लोर में किसी थे तो वहाँ वहाँ मुझे वो मिले थे किसी कोर्स के दौरान। तो उन्होंने जो है वो आ, मुझे कल एक वीडियो भेजा कि एक बच्चा जो है वो छत पर खेल रहा था, उसकी माँ छत पर जो है पापड़ सुखाने गई हुई थी और बच्चा खेलते खेलते घर में जो होते हैं ना, कई कई घर होते हैं जो छत डल गया पर किनारे नहीं बने, बालकनी जो बाउंड्री वॉल होती वो नहीं बनी, या क्या बोले उसको, रेलिंग नहीं बनी, रेलिंग नहीं बनी उसकी। तो बच्चा जो है वो खेलते खेलते जो है वो छत पर से नीचे गिर गया। घर के नीचे चूंकि बाजू में कहीं काम चल रहा था तो एक रॉड लगी हुई थी, लोहे की रॉड लगी हुई थी। वो रॉड बच्चे के जो है वो मुंह से, सोचिए आप के मुंह के मुंह से जो है वो रॉड अंदर गई और वो रॉड क्या किया, वो रॉड पता नहीं बच्चा किस प्रकार गिरा, किस एंगल से गिरा कि वो रॉड वहां से होते हुए मुंह से निकलकर वो गले के एक हिस्से से होती हुई वो जो है पीठ से बाहर निकल गई। वो फोटो भेजा उन्होंने मेरे को, वीडियो भेजा। इवन आपको बता दूं मैं तो खुद डॉक्टर हूं, लेकिन उसे देखने के बाद मैं भी सिहर गया एकदम से कि ये कैसे, मतलब इतना बुरा कि वो रॉड जो है वो गया, मुंह से गया और होता हुआ गर्दिश होता पीठ से यहां से बाहर आ गया रॉड वो। फिर जब वो गिरा बच्चा यहाँ पे देखा लोगों ने, तो किसी समझदार व्यक्ति ने क्या किया कि वो रॉड को, बच्चे की रॉड नहीं निकाला बच्चे को, उन्होंने रॉड को काटा। उन्होंने ऐसा ही करना चाहिए दुर्घटना में, रॉड को काटा तो रॉड समेत बच्चे को लेके वो हॉस्पिटल पहुंचे, उन्हीं का हॉस्पिटल गए।
एक प्राइवेट हॉस्पिटल है जो मेडिकल कॉलेज है, मतलब प्राइवेट मेडिकल कॉलेज का हॉस्पिटल है, तो उस वहाँ लेकर पहुँचे, पास में ही था वो, वहाँ लेकर पहुँचे, वहाँ पर ये ड्यूटी पर थे, इन्होंने देखा बच्चे को और उसके बाद इन्होंने बताया कि हमारी पूरी टीम ने जो है बच्चे को आ, जो है उसका ऑपरेशन किया और ऑपरेशन जो है वो 16 घंटे चला। कितना चला? 16 घंटे कंटिन्यूस ऑपरेशन चला। उस रॉड को निकाला गया, बच्चे को सेव किया गया। उन्होंने कहा कि ये तो ईश्वर की मेहरबानी थी कि रॉड जहाँ से निकला वहाँ से कोई वाइटल पार्ट डैमेज नहीं हुआ। जैसे जहाँ वो चेस्ट से निकला तो लंग्स के कुछ सेंटीमीटर ऊपर से रॉड निकल गया, नहीं तो लंग्स को वो बस्ट कर देता हो। <clears throat> जहाँ से मुँह से गया, गर्दन से गया तो जुगुलर वीन को सेव कर दिया उसने। मतलब वो रॉड निकली जरूर है बॉडी के आर पार, लेकिन उसने वाइटल हिस्से कि जुगुलर वीन रप्चर हो जाती तो बच्चा मर जाता, ठीक है, ये वाली आर्टरी तो बच्चा, लेकिन वो शायद ईश्वर की महिमा थी कि वो रॉड जो निकला तो उस रॉड ने वाइटल हिस्से को छोड़ते हुए वो निकला बाहर, लेकिन तब भी रॉड आर पार निकला हुआ है। उसको पूरा निकाल के रॉड को, बच्चे को जो है वो जितने हिस्से डैमेज हिस्सों को रिपेयर करते हुए 16 घंटे का ऑपरेशन के बाद उन्होंने बच्चे को सेव कर लिया। बच्चा खतरे से बाहर है, बच्चा खतरे से बाहर है। उनका बोलना है कि थोड़े दिन में बच्चे को जो है वो, मतलब ये है कि कुछ दिन रखना पड़ेगा, एक आध दो वीक रखना पड़ेगा क्योंकि सीवियर इंजुरी उसकी, उसके बाद बच्चे को हम रिलीज कर देंगे, छोड़ देंगे, ठीक है। और वो खतरे से बाहर हो गया है। उन्होंने फोटोग्राफ भेजा मेरे को पहले का और बाद का। तो सच तो ये है कि जो तस्वीर उन्होंने भेजी उसको देखकर आदमी डर जाएगा कि क्या हो, कैसे हुआ, ये तो गया। डॉक्टर्स ने हार हार नहीं मानी, 16 घंटे खड़े रहकर सर्जरी करते रहे, सर्जन की पूरी टीम काम करती रही। यहाँ पे वहाँ पर मैक्सिलो फेशियल सर्जरी वाले लोग थे जो डेंटल के लोग होते हैं, चेहरे से गया था वो, डैमेज हुआ वो हिस्सा, वो भी का आए, ठीक है, तमाम तरह के सर्जन्स आए, ठीक है, ईएनटी वाला भी वहाँ पर आया, तो पूरी टीम ने मिलकर काम किया। 16 घंटे ऑपरेशन चला। आपसे मैं बोलता हूं 4 घंटे पढ़ लो, 6 घंटे मिलके बैठ के पढ़ लो, आप बोलते हो साहब बहुत लंबा है तो 6 घंटा 8 घंटा नहीं पढ़ेंगे। अरे आप तो ऐसे ही बोलते हो 12 घंटे पढ़ना पड़ता है, आप 16 घंटे ऑपरेशन किया है सामने वाले लोगों ने। नेक्स्ट डे छुट्टी पूरा कि भैया अब थक गए बहुत। अब आप सोचो ना कि 16 घंटा किसे बोलते हैं यार, 16 घंटा टीम काम करती है, कुछ लोग रोटेट भी होते हैं उसमें, लेकिन वो पूरा काम एक इंस्टेंटली लगातार चल रहा होता है और जो मेन सर्जन है वो कहीं जा नहीं सकता वो, क्योंकि उसे मालूम है क्या कहां से क्या हुआ है। इसका मतलब यह है कि medical is a different world, एक दुनिया ही अलग है पूरी वो। तुमको लगता है डॉक्टर है, इतना कमाता है, उतना कमाता है, ये करता है, वो करता है, अरे भाई जो वो काम करते हैं उस काम को तुम कंपेयर कर लो, उस माँ से जाके पूछना कि इस बच्चे की जिंदगी की कीमत क्या है, तो माँ बताएगी कि अनमोल है मेरे लिए, मेरा बच्चा नहीं तो मैं, मैं कैसे रह पाऊँगी। तो बात पैसों की नहीं है, बात यहाँ पे उस पैशन की है, उस डूब कर काम करने की है। और वो कैसे आता है? वो आता है आपके अंदर कितना पैशन, जुनून है उस, उस प्रोफेशन के लिए, उससे आता है। याद रखिएगा, जब भी कभी तुम सिलेक्ट हो गए मेडिकल के लिए, इस बात का गर्व, इस बात का घमंड कभी मत करना कि तुम सिलेक्ट हुए हो।
इस बात के लिए भगवान को, अल्लाह को, गॉड को शुक्रिया करना कि तूने मुझे चुना है, थैंक यू वेरी मच, मैं जस्टिफाई करूंगा इस चीज को, मैं, तूने मुझे चुना है ईश्वर, हे अल्लाह तुमने मुझे चुना है, गॉड तुमने मुझे चुना है, मैं तुमको, तुम्हारे चुनाव को मैं सही सिद्ध करूंगा, ईमानदारी से काम करूंगा, बढ़िया काम करूंगा मैं, क्योंकि तुमने मुझे चुना है। ये तुम घमंड रखना ही मत दिल में कि तुम सिलेक्ट हुए हो, तुम सिलेक्ट नहीं होते हो, तुम सिर्फ मेहनत करते हो। ऊपर वाला तुमको ताकत देता है मेहनत करने के लिए, ऊपर वाला तुमको जो है वो सही ओरिएंटेशन देता है मेहनत करने के लिए, और फिर तुम सिलेक्ट होते हो। तो हमारे गर्व करने की कोई बात ही नहीं है इसमें। जो देता है ऊपर वाला देता है, सद्बुद्धि देगा वो देगा हमको, हमारा भविष्य बिगाड़ना होगा तो हमको दुर्बुद्धि भी दे देगा वो कि तुम जाओ हटो, तुम किसी काम के नहीं हो, तुम लगो गलत काम में जाके, आपका दिमाग फिर जाएगा, वो आप पे कंट्रोल करना बंद कर देगा, बोलेगा जाओ तुम, तुम शैतान के भरोसे चलो। इसलिए रिमेंबर दैट थिंग, यदि आपको कभी भी अपने जीवन में ग-, अहंकार से बचना है ना, अहंकार घमंड से बचना है, तो एक बात याद रखना अच्छे से, यही मान लेना कि तुम सिर्फ ऊपर वाले की कठपुतली के समान हो, वो तुमको सही दिशा दिखा रहा है, ठीक है। इसलिए हमको सिर्फ एक काम करना है, ईमानदारी से प्रयास करना है। ऊपर वाले तक पहुंच से कनेक्ट करने के लिए हमको जो है वो एक कनेक्शन होता है ना, कनेक्शन सही तार का जुड़ेगा तो करंट फ्लो करेगा। आपको सिर्फ ईमानदारी से काम करना है, आप आस्तिक हो चाहे ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता। There is certain super power that rule the world. तुम इतना सोच लो कि you want to connect with the universe, और वो ऑनेस्टी के साथ, ईमानदारी के साथ तुम उससे कनेक्ट कर पाओगे। तो तुम सिलेक्ट नहीं होते हो, तुम्हें सिलेक्ट किया जाता है। Have a great day, all the best, bye bye.